नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजेश और आप देख रहे हैं Angel Tech Analysis तो बात करेंगे आज Nifty 50 Index के बारे में और Nifty 50 Index में जो Stocks Trade करते हैं उन सब के बारे में चर्चा करेंगे, सीखेंगे, समझेंगे यहाँ पर जो भी हम मैं आपको यहाँ पर लेवल बताऊंगे तो यहाँ पर Nifty में देखिए, जो यहाँ पर move हो रही है continue तीन दिनों से, यह देखिए, एक मतलब undecision move हो रही है देखिए, यहाँ पर जो दस्तरी की candle बनी हुई है यह एक hammer type के candle बनी थी उसका यह तो Friday की candle जो बनी हुई है यह देखिए, एक clear cut आप देख सकते हैं डोजी candle बनी हुई है तो इस तरह की candle जब भी uptrend या downtrend में बनती है uptrend होने के बाद या downtrend होने के बाद जब बनती है तो वहाँ पर देखिए, एक trend reversal का यह sign होता है और finally देखिए, आज जो candle बनी है यह भी एक undecision type की candle ही बनी हुई है तो finally देखिए, यहाँ पर हम तीन दीन से अगर देखे तो तीन candle का high लगबख सेमी है तो जब तक अब यहाँ पर इसका high cross होने के बाद closing उपर नहीं आती है या 13.600 के उपर की closing नहीं आती है तो चलिए, यहाँ पर देखिए, मैंने कल आपको बताया था कि यहाँ पर देखिए, एक top लगा हुआ है और आपको अगर 13.600 के level के आसपास मिलता है तो एक selling zone है तो इस selling zone के बाद आप clear cut यहाँ पर sell के लिए जा सकते हैं तो देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर जो gap up opening हुई थी gap up opening देखिए, 13.600 के आसपास इसका high लगा इस candle का और यह जो candle की closing आई अगर आप इसको ध्यान से देखिए तो एक shooting star candle इसको हम technical analysis की language में कहते हैं तो shooting star candle बनने के बाद देखिए और वो भी जब resistance की आसपास बने तो वहाँ पर हम clear cut sell के लिए जाते हैं अब देखिए, 15 minute की candle ने कितना अच्छा मतलब जबरदस्त move दिया है नीचे की तरफ और continue first session में nifty जो है नीचे की तरफ ही रहा और देखिए, अब यहां से bounce back हुआ है वो देखिए, level कौन सा था यहां पर मेरा cursor देखिए, जहां मैंने cursor रखा हुआ है तो यह एक देखिए, यह पहले यह resistance हुआ करता था तो जब भी resistance break होते हैं वो support बनते हैं और जब भी support break होते हैं तो वो resistance बनते हैं तो finally देखिए, यहां से 15 minute की candle जब shooting star बनी इसका continue अपने support पर आया जो resistance था वो support बन गया अपने support की बाद आने के बाद यहां से continue यहां से bounce back कर गया अब देखिए, हम को किस तरह से trade करना है अब मैं उसके बारे में, हम उसके बारे में चर्चा करेंगे तो यहां पर अब यहां आप देखिए, अगर नीचे ध्यान से देख रहे होंगे यह देखिए higher high लगा हुआ है और यह higher low है तो हम इन दो low को पकड़ कर इस तरह से trend line draw करते हैं और trend line draw करने के बाद यहां पर हम analysis करेंगे अपनी अब देखिए, मैं यहां पर आपको gap up, gap down और flat opening के बारे में यहां पर बताने कोशिश करूँगा अब देखिए, कल यहां पर अगर nifty flat open होती है flat open होने के बाद अगर trend line के आसपास कहीं जाती है तो यहां पर एक buying का trade बना सकते हैं आपका target रोज रहेगा, वो 13600 के आसपास रहेगा ठीक है, यह तो थी flat opening की बाद और मानली जी यहां भी flat open होने का दगर यह ऊपर की तरफ निकलता है तब भी आप यहां पर 13600 के target के लिए आपना एक trade बना सकते हैं अब देखिए, gap up opening में क्या करना है अगर मानली जी यहां से gap up open होता है gap up होने के बाद अगर आपको कहीं इसके आसपास मिलता है इस 13600 के लेवल के आसपास यहां पर मिलता है कहीं तो यहां पर देखिए, आप sell का एक trade बना सकते हैं जो आप sell का trade जो बनाएंगे देखिए यहां पर कोई भी trade करते हैं तो with confirmation के लिए वो technical analysis की confirmation होने चाहिए वो data analysis की confirmation हो वो candlestick की confirmation हो यहां पर confirmation की सब कोई भी trade करिए without confirmation कोई trade मत करिए अब मानली जी यहां पर flat open होने के बाद अगर 13600 के आसपास जाता है तो यहां से आप sell का trade बना सकते हैं sell का trade बनाने के बाद इस trend line के आसपास जो है आपका target होगा पहला target यहां बुक करिएगा अगर market में ज्यादा विकनियास होगी तो maybe यहां तक आ सकता है जहां से last time यहां पर support लेके bounce back किया था अब देखिए मैं बात करता हूँ gap up opening के बारे मालेजी निफ्टी यहां पर gap up open होता है और 13,600 के लेवल के आसपास जाता है तो आप इस trend line के आसपास के target के लिए बना सकते हैं अपना target और यह जो है दूसरा जो है 13,500 के 13,490 के आसपास यहां बुक कर सकते हैं अब देखिए अगर यहां पर निफ्टी कल gap down open हो जाता है तो आपको किस तरह से trade करना है देखिए मालेजी निफ्टी यहां पर gap down open होता थोड़ा gap down होता तो आपको इस trend line के आसपास मिल जाएगा कुछ ज़्यादा gap down होगा तो आपको इस जगह मिलेगा अगर trend line के आसपास आपको मिलता है तो वहाँ पर confirmation के आप long जा सकते हैं otherwise अगर यहां पर देखिए जहां पर आज bounce back हुआ है जहां से support लेके bounce back किया है यहां पर अगर मिलता है 13,480, 490 के आसपास मिलता है तो यहां से आप अपनी buying की position बना सकते हैं अगर आप यहां पर ध्यान से देखेंगे तो देखिए यहां पर आज हमको एक first bottom मिला है और जब कल यहां पर निफ्टी यहां पर आएगी तो वो हमारी second bottom हो जाएगी तो इसको हम बोलेंगे double bottom pattern तो यहां पर एक double bottom pattern यहां पर तयार होगा और double bottom pattern के बाद आप जो है यहां से long जा सकते हैं तो चलिए बात करते हैं निफ्टी में जो stock straight करते हैं उनके बारे में तो यह हमने पहला जो chart खुल लिया है वो देखिए अडानी port का chart खुला हुआ है यह देखिए कि अडानी port एक range में काम कर रहा है उपर की जो range है 475 रुपे है और नीचे की range 460 रुपे है तो यह 15 points की जो है range है अब देखिए अगर यह उपर breakout होता है तो यहां पर पहला target हमारा 15 point होगा दूसरा target हमारा 30 point होगा अगर यह नीचे की तरफ break down करता है तो भी हमारा नीचे पहला target 15 point होगा और दूसरा target 30 point होना चाहिए बस्त प्रवालिटी यह है कि यह उपर की तरफ breakout करना चाहिए नेक्स्ट है हमारा एशन पेंट्स तो एशन पेंट्स देखिए आज का जो हाई लगा हुआ है वो हाई लगा है 2553 रपे का और previous जो हाई लगा हुआ थो 2552 का तो कहने का मतलब यह है कि जब तक 2552 के उपर यह closing नहीं आती है तब तक हम यहां पर trade नहीं करना है कल अगर 2552 के उपर की यह candle close हो जाती है पांच मिनट की हो दस मिनट की हो तो उसके बाद आप वहाँ पर trade कर सकते हैं टार्गेट हमारा 2580 और 2610 रपे रहेगा नेक्स्ट है हमारा Axis Bank तो मैंने बैंकिंग की वीडियो की बैंकिंग की मैंने वीडियो बना दी है आप जाकर जो है उसको देख सकते हैं नेक्स्ट है हमारा बजाज आटो तो बजाज आटो दिखी इस breakout के बाद जो है continue retest कर रहा है, retest करने के अधिया continue sustain कर रहा है, अब यहाँ पर इसको कम से कम 3340 अरपे के उपर निकलने दीजिए, 3340 अरपे के closing ऊपर आती है, तो यहाँ पर आप 3370 और 3400 के लिए trade करने के लिए 470 रुपे के उपर यहाँ पर एक candle close होने दीजिए, उसके बाद यहाँ पर लॉंग कर सकते हैं, next है मारा बजाज फिंजर, तो बजाज फिंजर में अगर आप ध्यान से देखें, तो यहाँ पर देखें एक flag pattern मन रहा है, pole and flag, तो यह देखिए, यह इसका pole है और यह flag है, त तो 600 points हम उपर के लिए जाएंगे, अगर नीचे breakout होगा, तो 600 के लिए हम नीचे के लिए जाएंगे, अगर आप इसकी trade रहे हैं, तो यहाँ पर आज के low के नीचे आप sell का trade बना सकते हैं, 8890 रिपे के नीचे आप sell side आप जा सकते हैं, अदर्वाइस 92 के उपर long side जा सकते है next है हमारा BPCL, तो BPCL देखी मैंने आपको यहाँ पर कल बताया था, कि यहाँ पर symmetrical triangle pattern यहाँ पर बन रहा है, देखिए रहां से देखिए, symmetrical triangle pattern यहाँ पर बन रहा है, इस pattern का breakout होने दिजिए, breakout down होने दिजिए, उसके बाद हम इसको trade के लिए देखेंगे, next है हमारा भारती A तो भारती A यहाँ पर देखिए, यहाँ पर breakout हो चुका है, 490 रपे के उपर इसका breakout था, breakout होने के बाद अभी यहाँ पर यह देखें, sustain कर रहा है, तो यहाँ पर अभी इसको कम से कम 510 का level निकालने दिजिए, 510 के उपर यहाँ पर बाइंग के लिए जा सकते हैं, target 515, 520 और 525 रुपे होगा, next है हमारा ब्रिटानिया, तो ब्रिटानिया देखिए, जैसा कल मैंने आपको बताया था, कि यहाँ पर दो hurdle इसके लिए face हो रहे थे, एक जो यह उपर से trend line आ रही है, यह और यह जो है, यहाँ से एक channel pattern बन रहा है, तो finally अब जो है, इसका closing उपर आ च तरफ रहा, अब यहाँ पर आप कल जो है trade करना चाते हैं, तो 790 रुपे के उपर आप इसमें trade बना सकते हैं, target आपका रहेगा 800 रुपे, next है हमारा coal इंडिया, तो coal इंडिया चली, हाँ, coal इंडिया देखिए, मैंने कल एक video बनाई थी, top 10 breakout stocks, तो उसमें मैंने coal इंडिया क हम यहाँ पर कह सकते हैं, आप 7, more than 7% से हाँ पर move हो चुकी है, अगर आप यहाँ पर अब ध्यान से देखेंगे, तो यहाँ पर देखिए, पिछला high भी same लगा हुआ है, जो आज का high लगा हुआ है, तो एक बार अभी अगर आप intraday में इसको trade करना चाते हैं, तो एक बार तो trend line देखें, कल ही हमको यहाँ पर breakout दिख रहा था, बट यहाँ पर आज confirmation थोड़ सी हो गई है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ का जो आज low लगा हुआ है, यह low लगा हुआ है 3584 रुपे का, 3580 के नीचे आप यहाँ पर trade बना सकते हैं, यह पर positional में इसका target 3450 रुपे होने वाला है, नेक्स्ट है हमारा डॉक्टर रेडी, तो डॉक्टर रेडी अभी देखें, रेंज में काम कर रहा है, इसके लिए जो resistance रुपे का है, यहाँ पर की closing इसको 500 रुपे तक लेकर जा सकती है, नेक्स्ट है हमारा आईशर मोटर, तो देखें, आईशर मोटर कल मै होगा 2460 रुपे के नीचे, तो उन्हें एक अच्छा profit बुक किया होगा, जो आज इसका low लगा है, वो देखें, low लगा है 292 रुपे का, नेक्स्ट है हमारा गेल, तो देखें, गेल को भी मैंने शामिल किया था अपने breakout stocks में, तो यहाँ पर अभी यह जो breakout हुआ है, तो इस पर इस देखें, पर अभी यहाँ पर रिटेस्ट कर रहा है, अगर यहाँ पर देखें, अब हमको buying यहाँ पर कहाँ पर बनानी है, हमको buying बनानी है 932 रुपे के उपर, 932 रुपे के उपर निकलता है, तो हम यहाँ पर buying के लिए जा सकते हैं, नेक्स्ट है हमारा है HCL Tech, तो मैंने बैंकिंग की वीडियो बना रखी आप उसको जाके देख लिजेगा नेक्स्ट है मारा हीरो मोटो तो हीरो मोटो यहाँ पर ध्यान से देखिए कली मैंने आपको बताया था कि अपने रेजिस्टन्स लेवल के आस पास है और यहाँ से यह रिवर्स हो सकता है तो फाइनली देखिए जो मैंने नीचे से यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रो की होई है आज इसने इसके नीचे क्लूजिंग दे दी है तो यहाँ पर थोड़ा अलर्ट हो जाएगा अगर आप यहाँ पर बायर्स हैं फिर हम इसको ट्रेट के लिए देखेंगे नेक्स्ट है हमारा हिंदुस्तान यूनिलीवर तो हिंदुस्तान यूनिलीवर में देखिए कंटिन्यू 5-6 दिन से कंटिन्यू 1-sided move हो रही है मैंने आपको यहाँ पर बताया है आगे हमारा नेक्स्ट है दिखिए हम बात बद रहे थे नेसले की तो यहाँ पर नेसले दिखी इसको भी मैंने अपने breakout श्टॉक्स में मैंने आपको बताया था तो यहां पर देखी मैंने आपको बताया था कि 18,412 या 18,450 के उपर मैंने bank लिए बताया था तो finally देखी आज इसमें जो high लगा है वो high इसका लगा हुआ है 18,680 का तो finally यहां पर 200 से 500 points की यहां पर जो है profit आज जिसने भी किया होगा उसको 2500 points का profit यहां पर मिल गया होगा तो next है हमारा ONGC, ONGC भी मेरा breakout stocks में था तो यहां पर देखी आपको मैंने बताया था कि 96-97 के उपर यहां पर आप ट्रेड कर सकते हैं तो finally देखी इसका जो high लगा है आज वो high लगा है 98.25 का तो मैं भी कह सकते हैं 3-4-5% की movie हाँ पर आज हमको देखने को मिली है next हमारा Reliance, तो Reliance देखी अभी continue जो यह नीचे से हमने trend line draw की हुई है अभी continue इसी का support लेकर यहीं पर रुका हुआ है अब जब तक देखी इसमें जब तक यह 2050 के उपर close नहीं करता है तब तक इसमें कुछ नहीं करना है यहाँ पर मैं इसको कुछ logic आपको बताना जा रहा हूँ जो पंजाब में इस टाइम farmers के जो issue चल रहे है वो यहाँ पर देखी जो भी जीयों के जितने भी अभी तक 40-50 लाग sim जो है port हो चुके हैं और यहाँ पर जितने भी store है पंजाब में जितने भी store है उनसे खरीदारी बंद हो चुकी है जितने भी mall है उनके वो सारे यहाँ पर बंद है और जितने भी petrol pump हो गए रहा है मतलब पंजाब के लोगों ने बिल्कुल buy cut किया हुआ है यहाँ पर reliance में अगर आप position बनाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर थोड़ा रुपना होगा विकाउस यहाँ पर negative news बहुत ज़्यादा आ रही है देखे fundamental तो बहुत strong stock है बट यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना चाहिए आपको अभी इसमें कोई position आपको नहीं बनानी चाहिए next है हमारा SBI Life तो SBI Life देखे अभी एक range में trade कर रहा है इसको अभी कुछ मत करिए next है हमारा State Bank of India banking की video बना दियो उसमें देख लीजेगा next है हमारा Sun Pharma तो देखे Sun Pharma कल मैंने आपको बताया था यहाँ पर देखे ब्रेक आउट हुआ है ब्रेक आउट होने के बाद यहाँ पर री टेस्ट के लिए आया है और यहाँ पर डोजी केंडल बनी हुई है और मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि अगर आपको यहाँ पर trade करना चाहते हैं इसको फाइनली हम इसको जो है 2800 रुपे के ऊपर की closing चाहिए 2800 रुपे के ऊपर की closing आईगे फिर हम इसमें बाइं के लिए देखेंगे otherwise अगर आप इंट्राइट रेटर हैं तो आप जो है 2850 रुपे के ऊपर इसमें जो है ट्रेडिंग कर सकते हैं 2850 रुपे इसमें हमारा टार्गेट है नेक्स्ट है हमारा टाटा मोटर्स तो टाटा मोटर्स भी ब्रेक आउट के बाद जो है सस्टेन कर रहा है यहाँ पर देखें मैं आप ट्रेंड लैन ड्रॉप करता हूँ और इस ट्रेंड लैन के आसपास देखें टाटा मोटर्स भी ब्रेक आउट के बाद यहाँ पर पांच शे दिन से कंटीनू सस्टेन कर रहा था और देखें कल की वीडियो मैंने आपको बताया था कि यह जो ग्रीन केंडल बनी हुई है यह मेरे को एक स्ट्रॉंग केंडल दिख रही है अब यहाँ से उपर की तरफ निकल सकता है तो 1450 के उपर मैंने आपको यहाँ पर बाइंग करने के लिए बताया था और यहाँ पर फाइनली जो आज हाई लगा है 1470 का लगा है अगर आप इंटरे ट्रेटर रहे हैं तो कल आप 1470 के उपर बाइंग कर सकते हैं 1490 और 1570 का टार्गेट रहेगा नेच्ट है मारा UPL तो UPL देखे यह जो नीचे ट्रेंड लाइन मैंने ड्रो करके रखी हुई है इसको मैं थोड़ा डाग कर देता हम आपको अच्छे से दिखाई देगा तो यह जो देखे मैंने यहां से नीचे ट्रेंड लाइन ड्रो की हुई है अब फाइनली देखे इसके लिए यही अभी सपोर्ट है जितनी बार यहां पर आ रहा है उतनी बार यहां से बाउंस बैक हो रहा है और बार बार देखिए यहाई से bounce back हो रहा है तो एक doji candle यहाँ पर बनी हुई थी आपको doji candle के ओपर 5,020 के ओपर buying के लिए बताया था और finally देखिए यहाँ पर जो आज का high जो लगा है वो 5,080 का लगा है अब यहाँ पर कल आप जो है इसमें प्रेंड लाइन को break कर दिया है मिनस हम कहा सकते है चैनल को break out कर दिया है चैनल का break out हो चुका है तो यहाँ पर देखिए अब हम थोड़ा सा यहाँ पर बीरिश होने वाले हैं यहाँ पर इसके लिए अब जो support है यह support के आसपास बिल्कुल दिखिए यहाँ पर दिखिए यह support के आसपास ही है तो अब अगर यह कल 345 का level break करता है तो हम यहाँ पर 335 के target के लिए जा सकते हैं दोसरा देखिए यह जो चार्ट बगरा है जो भी इंट्राट है कि बैंक इंफ्टी बगरा कि मैं continue अपने telegram channel पोस्ट करते रहता हूँ वहाँ पर सारी levels में बताते रहता हूँ internet में जो भी होने वाला है वहाँ पर जो भी support पर काम कर रहा है resistance पर है या trend line कुछ भी breakout है कुछ भी है वो सब मैं यहाँ पर telegram channel बताते रहता हूँ देता रहता हूँ अपने analysis वहाँ पर share करते रहता हूँ तो आप चाहें तो हमाँ telegram channel जोइन कर सकते हैं चलिए अगर आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और share जरूर करिएगा इतनी आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं कल की वीडियो में जय हिंद